Good morning students, class UKG. बच्चों, कल हमने आ की मात्रा लगाकर शब्द बनाना सीख लिया था। आज हम सीखेंगे दो वर्णों के शब्दों में आ की मात्रा का प्रयोग। ओके, तो बच्चों सबसे पहले हम दो अक्षरों के शब्दों से शुरुआत करते हैं ताकि हम आसानी से इन्हें जोड़कर पढ़ सके। ओके बच्चों, तो सबसे पहले हम डेट पढ़ेंगे। डेट फाइव मई टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी। यहाँ पे क्लास वर्क। अब नीचे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है दो वर्णों के शब्दों में आ की मात्रा का प्रयोग। ओके बच्चों, अब हम देखेंगे कि हमने दोनों वर्णों में आ की मात्रा का प्रयोग किस प्रकार से किया है और हमारा शब्द कैसे बना है। ओके, द आ की मात्रा दा, द आ की मात्रा दा, दा दा। ये हमें टू टाइम्स में करना है बच्चों। जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था, एक सीरीज़ मैंने रेडी की हुई है और एक सीरीज़ आपको अपने होमवर्क में नोट करनी है। ओके, ठीक है, अब हम पहले पढ़ना शुरू करते हैं, समझते हैं। नंबर टू, म आ की मात्रा मा, ल आ की मात्रा ला, माला। तो हमारा ये शब्द क्या बन गया बच्चों? माला। दोनों वर्णों में आ की मात्रा लगाई है हमने यहाँ पे, तो हमारे दोनों वर्णों में आ की मात्रा लगाने पर हमारा शब्द बनता है माला। ओके, नेक्स्ट नंबर थ्री, च आ की मात्रा चा, च आ की मात्रा चा, चा चा। तो हमारा शब्द बना है बच्चों चा चा। ओके बच्चों, एक बात और ध्यान से समझेंगे। आ की मात्रा का प्रयोग जिस भी व्यंजन के साथ या वर्ण के साथ हम करते हैं या किया जाता है, उस व्यंजन की साउंड, साउंड होती है आवाज़। ओके, उस व्यंजन की आवाज़ आ की मात्रा के साथ जुड़ जाती है। जिस प्रकार से हमारे इन वर्णों के साथ आ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, तो इनके साथ वर्णों के साथ आ की मात्रा जुड़ गई है। जिस प्रकार से हमने भी बताया है, उच्चारण किया है इस शब्द का चा चा, तो आ की मात्रा निकल रही है ना, इसी प्रकार से आ की मात्रा की जो साउंड होती है वो इसमें जुड़ जाती है। ठीक है, नंबर फोर, त आ की मात्रा ता, र आ की मात्रा रा, तारा। ये भी हमें टू टाइम्स में करना है इधर। नंबर फाइव, म आ की मात्रा मा, म आ की मात्रा मा, मामा।
नेक्स्ट नंबर सिक्स, न आ की मात्रा ना, न आ की मात्रा ना, ना ना। ये भी हमें टू टाइम्स में करना है। नंबर सेवन, द आ की मात्रा दा, न आ की मात्रा ना, दाना। ये भी एक बार और करना है, सामने लिखना है इनको। नंबर एट, म आ की मात्रा मा, ल आ की मात्रा ला, मा ला। ये हमने यहाँ पे माला लिखा हुआ है बच्चों। इसी प्रकार से उच्चारण में आ की मात्रा की साउंड निकल रही है, जैसे मैंने अभी आपको समझाया था, ठीक है। ये भी टू टाइम्स में करना है। नंबर नाइन, छ आ की मात्रा छा, त आ की मात्रा ता। ये हमारा शब्द बन गया बच्चों छाता। ओके। नंबर टेन, त आ की मात्रा ता, ल आ की मात्रा ला, ताला। ये हमारा शब्द बन गया ताला। और हमें यहाँ पे टू टाइम्स भी करना है बच्चों। अब आपको ये वर्क यहाँ से स्टार्ट करना है, आज की डेट डालनी है, क्लास वर्क, और लास्ट तक आपको साफ साफ सुंदर सुंदर राइटिंग में अपनी नोटबुक में नोट करना है। ओके, आज हमने क्या पढ़ा है बच्चों? दो वर्णों के शब्दों में आ की मात्रा का प्रयोग, ठीक है। नेक्स्ट टाइम हम तीन वर्णों वाले शब्दों को पढ़ेंगे कि उनमें आ की मात्रा का प्रयोग कैसे होता है। आज के लिए इतना ही। ओके बच्चों, thank you.